Hello guys, welcome to selection classes. आज हम लोग जो है एटीन अक्टूबर के करंट अफेयर के ऊपर डिस्कशन करेंगे और जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं सबके लिए करंट अफेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक कर दें, जिससे चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड होंगे करंट अफेयर्स के हो, मैथमेटिक्स के हो, इंग्लिश के हो या रीजनिंग के हो, जिसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे और आप लेक्चर जो है आसानी से देख पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की फर्स्ट करंट अफेयर। आज की जो फर्स्ट करंट अफेयर वो है कि अंतर्राष्ट्रीय उन्मूलन दिवस हर साल जो है सत्रह अक्टूबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। ठीक है, तो याद रखना अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है, तो सत्रह अक्टूबर को। ये दिन मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है दुनिया भर में और विशेष रूप से विकासशील देशों में गरीबी और उन्मूलन की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाना, यानी गरीबी किस प्रकार ख़त्म की जाए, ठीक है, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जागरूकता बढ़ाना। दो हज़ार बीस की जो थीम रही है वो रही है acting together to achieve social and environmental justice for all. ठीक है, तो याद रखना acting together to achieve social and environmental justice for all. तो सत्रह अक्टूबर को कौन सा दिन मनाया जाता है, वो है अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर पे। अगली करंट अफेयर है केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरी पोखरियाल निशंक ने, ठीक है, ये इनका पूरा नाम है, रमेश पोखरियाल निशंक ने जो है पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बीस को बौद्धिक संपदा साक्षरता और जागरूकता अभियान के लिए कलाम कार्यक्रम में के लिए शुरू किया गया अभियान कापिला की शुरुआत की है। ठीक है, तो कापिला की शुरुआत हाल में की गई है, तो इसका एक तरीके से ये शुरुआत किसने की थी, तो ये केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है और रमेश पोखरियाल ने ये शुरू किया है। ठीक है, कौन सा कलाम कार्यालय जिसका नाम है कापिला। ठीक है, तो ये क्यों किया गया है, तो ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को बढ़ावा देने के लिए और साक्षरता में जागरूकता लाने के लिए कार्यक्रम चालू किया गया। यह दिवस जो है पूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam की नवासीवीं जयंती के उपलक्ष्य में शुरू किया गया। ठीक है, कौन सी नवासीवीं जयंती के उपलक्ष्य में शुरू किया गया। जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए मंत्रालय ने 15 से 23 अक्टूबर के सप्ताह को बौद्धिक संपदा साक्षरता सप्ताह घोषित किया है। ठीक है, यानी कि जो 15 से लेकर 23 अक्टूबर जो होगा तो इसके अंदर बौद्धिक संपदा साक्षरता सप्ताह के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। तो कब से, 15 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक। तो कौन सा कार्यक्रम, कौन सा अभियान चलाया गया था, तो कापिला अभियान चलाया गया था साक्षरता को और बौद्धिक संपदा को बढ़ावा देने के लिए और जागरूकता बढ़ाने के लिए। चलिए नेक्स्ट करंट अफेयर पे चलते हैं। अगली करंट अफेयर है सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय राजधानी और आसपास के क्षेत्र में प्रदूषण को बढ़ते स्तर के बीच में पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश राज्यों में जलने से रोकने के लिए, यानी कि जो भी खेती का जो भी कचरा आता है, ठीक है, तो उसको जलाने से रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जज जस्टिस मदन बी लोकुर की अध्यक्षता में एक सदस्यीय निग, निगरानी समिति का गठन किया गया। ठीक है, यानी कि जो भी पराली जिसे कहते हैं हम लोग, ठीक है, जो खेती का बचा हुआ जो हिस्सा होता है घास फूस, तो उसको प्रदूषण को बढ़ने से रोकने के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मदन बी लोकुर को की अध्यक्षता में एक सदस्य निगरानी समिति का गठन किया गया है, यानी वन मैन मॉनिटरिंग कमेटी का गठन किया गया है। किसकी अध्यक्षता में? मदन बी लोकुर की अध्यक्षता में। इस बैच ने अदालत द्वारा नियुक्त पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण प्राधिकरण, ठीक है, बैच ने अदालत के द्वारा नियुक्त पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण प्राधिकरण और हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिवों को भी निर्देश दिए हैं कि वो पराली के जल, जलने और अन्य संबंधित मामलों की जांच करने के लिए खेतों की निगरानी के साथ साथ लोकुर पैनल का की मदद करें। यानी कि जो भी सचिव होंगे, ठीक है, उनको भी थोड़ी जिम्मेदारी दी गई है कि वो मामलों की जांच करें जहां पर भी पराली पराली जलाई जा रही है। पराली क्या होता है कि खेत का जो बचा हुआ घास फूस का हिस्सा होता है वो होता है पराली, ठीक है। तो जिससे क्या हो कि खेतों की निगरानी की जा सके और जो प्रदूषण बढ़ रहा है तो उसको रोका जा सके। तो चलिए आगे चलते हैं। जनता दल के वरिष्ठ नेता कपिल देव कामत का निधन हो गया है, ठीक है। जनता दल के वरिष्ठ नेता कपिल देव कामत का निधन हो गया है, वो भी किस कारण से? कोविड नाइन्टीन के कारण से। वह बिहार के पंचायती राज के मंत्री के रूप में कार्यरत थे। वे मधुबनी जिले बिहार में बाबू बरही विधानसभा के क्षेत्र से क्या रहे हैं? जेडीयू के विधायक रहे हैं। तो हाल में जो है कपिल देव कामत का निधन हुआ है। ये किस कारण से हुआ? कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के कारण उनका निधन हो गया है। वो किस दल के नेता थे? तो जेडीयू के नेता थे। और किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए थे। चलिए अगली करंट अफेयर पे चलते हैं। जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने घोषणा की है। तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको याद रखनी है कि जम्मू कश् जम्मू और कश्मीर के जो उपराज्यपाल वो कौन है? मनोज सिन्हा है। तो उन्होंने ये घोषणा की है कि सरकार 19 अक्टूबर से माई टाउन माई प्राइड नामक एक आंदोलन शुरू कर रही है। तो कौन सी, कौन सा? माई टाउन माई प्राइड करके एक आंदोलन स्टार्ट कर रही है, जो शहरी क्षेत्र में बैक टू विलेज कार्यक्रम के दर्ज पर शासन प्रदान करने के लिए है। ठीक है, बैक टू विलेज यानी वापस घर की तरफ लौटो या गांव की तरफ लौटो। यह कार्यक्रम ऑन द स्पॉट शिकायत निवारण का, यानी कि जो भी समस्याएं होंगी उसका तुरंत निवारण किया जाएगा।
जनता तक सेवाओं की जल्द डिलीवरी के लिए और जन केंद्रित परियोजनाओं को तेज़ी से निष्पाद, निष्पादन भी सुनिश्चित करेगा। यानी एक तरीके से ये देखा जाए कि जो परि जो आंदोलन शुरू किया जा रहा है उसका मेन उद्देश्य है कि जो भी समस्याएँ होंगी उसका तुरंत ऑन द स्पॉट सॉल्यूशन दिया जाए और जनता को जो है अच्छी से अच्छी डिलीवरी सेवाएँ उपलब्ध कराई जाए। यानी कि डिलीवरी में किसी भी चीज़ की प्रोडक्ट रिलेटेड हो सकता है या फिर सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं से रिलेटेड हो सकता है, तो उसकी डिलीवरी जो है तुरंत से तुरंत की जाए और जन केंद्रित परियोजनाओं में तेज़ी लाया जाए। और इस कार्यक्रम में पेंशन, छात्रवृत्ति और P M A Y, K C C, स्वास्थ्य स्वर्ण कार्ड, लाडली बेटी आदि विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के लाभों की समयबद्ध डिलीवरी भी सुनिश्चित करेगा। यानी कि इन सब जो कल्याणकारी योजनाएँ चल रही हैं उसमें किसी भी प्रकार की देरी नहीं होगी। तो बताइए हाल में जो है माई टाउन माई प्राइड नामक आंदोलन किस राज्य में शुरू किया गया? तो जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। और किसने शुरू किया है? जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने। तो गाइस आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक कर दें, जिससे हम लोग और भी अच्छी करंट अफेयर आपको उपलब्ध करा पाएँ, मंथली करंट अफेयर भी आपको उपलब्ध करा पाएँ, जिससे क्या हो कि आप भी अच्छी करंट अफेयर मिलती रहे आपको भी। तो चलिए आगे चलते हैं। प्रसिद्ध लेखक और राजनीतिक शशि थरूर अपनी नई किताब द बैटल ऑफ बिलोंगिंग का विमोचन नवंबर 2020 में करने के लिए तैयार है। ठीक है, कौन सी? द बैटल ऑफ बिलोंगिंग. ठीक है, ये किसने लिखी है? ये लिखी है शशि थरूर ने। एक राइटर्स भी और ऊपर से एक पॉलिटिक्स के अंदर भी काम कर रहे हैं। यह पुस्तक जो है एल एफ बुक कंपनी द्वारा क्या की जाएगी? प्रकाशित की जाएगी। शशि थरूर ने इस पुस्तक को दुनिया भर में और विशेष रूप से भारत में राष्ट्रवाद के सिद्धांत, विकास और अभ्यास का वर्णन अपने मैग्नम आपस के रूप में किया है। ठीक है, राष्ट्रवाद के बारे में ये बुक बताएगी और विकास डेवलपमेंट के बारे में बताएगी। यह पुस्तक उनकी why I am the Hindu का विस्तार स्वरूप है। ठीक है, why I am a Hindu का विस्तार स्वरूप है। डिटेल जो स्वरूप है वो है द बैटल ऑफ बिलोंगिंग. ठीक है, यह राष्ट्रवाद, देशभक्ति, मानवतावाद, लोकतंत्र और उनकी उत्पत्ति के विचारों को ऐतिहासिक संदर्भ प्रदान करता है। इस पुस्तक ने वास्तविक भारतीयता की स्थापना और 21वीं सदी में देशभक्त और राष्ट्रवादी भारतीय होने का अर्थ भी है। तो आपको याद रखना द बैटल ऑफ बिलोंगिंग की जो लेखक है वो कौन है? वो है शशि थरूर है। और एक नाम और आपको याद रखना ये why I am a Hindu, इसके राइटर भी कौन है? शशि थरूर ही हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट करंट पे।
एनएसजी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का स्थापना दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, 16 अक्टूबर की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 1984 में। ये उनका छत्तीसवां स्थापना दिवस है। भारत के सुरक्षा तंत्र में एनएसजी की अहम भूमिका रही है और इसे अत्यंत साहस और व्यावसायिकता के साथ जोड़ा गया है। तो याद रखना 16 अक्टूबर को हाल में किसका स्थापना दिवस मनाया गया? तो ये एनएसजी का स्थापना दिवस मनाया गया और ये छत्तीसवां स्थापना दिवस था, 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का जो मुख्यालय है वो दिल्ली के अंदर है और इसके जो महानिदेशक वो है अनूप कुमार सिंह और सुरक्षा गार्ड का जो आदर्श वाक्य है वो है स्वत्र सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। ठीक है, और एनएसजी की स्थापना हुई थी 1984 में। तो ये इंपॉर्टेंट है आपको, 16 अक्टूबर 1984 के दिन ही जो है एनएसजी यानी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की स्थापना की गई थी। ठीक है, जिसे ब्लैक कैट भी कहते हैं। ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय भानु अथैया का निधन हो गया है। ठीक है, तो ये बहुत बार एसएससी के अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, और आरआरबी में भी ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। तो ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, आप उसको थोड़ा क्या कर लें, अच्छे ध्यान से पढ़ लें कि भारत में ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? भानु अथैया थी। कौन थी? भानु अथैया। उन्होंने रिचर्ड एटनबरो द्वारा निर्देशित 1982 की फिल्म गांधी में काम के लिए सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम डिज़ाइन का ऑस्कर पुरस्कार जीता था। ठीक है, किसमें? कॉस्ट्यूम डिज़ाइन के लिए उन्हें ऑस्कर पुरस्कार मिला हुआ है। भानु अथैया ने 2012 में अपने ऑस्कर को Academy of Motion Picture Arts and Sciences में सुरक्षित रखने के लिए वापस कर दिया था। ठीक है, इनको जो ऑस्कर अवार्ड दिया गया था तो फिर इन्होंने क्या कर दिया था कि ऑस्कर जो Academy of Motion Picture और आर्ट आर्ट्स एंड साइंसेज में सुरक्षित रखने के लिए वापस भी कर दिया था। तो आपको ये याद रखना है कि भानु अथैया जिनकी हाल में ही जिनका हाल में निधन हो गया है, वो पहली भारतीय ऑस्कर जीतने वाली महिला थी। और किस काम के लिए मिला ये भी आपको मालूम है। गांधी में एक फिल्म थी गांधी में, उनको कॉस्ट्यूम डिज़ाइन के लिए पुरस्कार दिया गया था। तो दोस्तों अगले करंट अफेयर पे चलते हैं। अगले करंट अफेयर है 16 अक्टूबर को विश्व स्तर पर वर्ल्ड फूड डे, ठीक है, कौन सा? वर्ल्ड फूड डे यानी विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। ठीक है, कब मनाया गया था? 16 अक्टूबर को ये दिवस मनाया गया था। कौन सा? वर्ल्ड फूड डे यानी कि विश्व खाद्य दिवस।
यह दिन को प्रतिवर्ष दुनिया भर में सभी के जीवन में भूख की समस्या को मिटाने के लिए मनाया जाता है। ठीक है, भूख की समस्या को मिटाने के लिए दिन मनाया जाता है। इस दिन को उन लोगों में विश्व स्तर पर जागरूकता पैदा की जाती है जो भूख से पीड़ित है और सभी के लिए खाद्य सुरक्षा और पौष्टिक आहार की आवश्यकता सुनिश्चित करते हैं। और इस बार की जो थीम रही है 2020 की, वो रही है grow grow nourish sustain together. ठीक है, ग्रो नॉरिश सस्टेन टुगेदर। तो इस बार की थीम ये रही है। चार वर्ड यहाँ पर दिए, ग्रो नॉरिश सस्टेन टुगेदर। और एफ डब्ल्यू एफ डी के जो प्रमुख है वो है क्यू डोंग क्यू। ठीक है, और जो मुख्यालय है वो रोम इटली के अंदर है डब्ल्यू एफ डी का, यानी कि वर्ल्ड फूड डे का। और जो स्थापना की गई थी 16 अक्टूबर 1945 में की गई थी। ठीक है, 16 अक्टूबर 1945 वर्ल्ड फूड डे। तो चलिए अगली करंट अफेयर पे चलते हैं और अगली करंट अफेयर है वर्चुअली आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की तीसरी बैठक में भारत और फ्रांस को अगले दो साल के कार्यकाल के लिए फिर से अध्यक्ष और सह अध्यक्ष चुना गया। यानी कि भाई इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष जो है किसको चुना गया? भारत को चुना गया है। और सह अध्यक्ष के लिए किसको चुना गया? फ्रांस को चुना गया है। अब ये वर्चुअली जो मीटिंग आयोजित की गई थी ये कोविड नाइन्टीन के कारण की गई थी। इस बैठक में कुल तिरपन सदस्य देशों और पांच हस्ताक्षरकर्ता और भावी सदस्य देशों ने हिस्सा लिया। जो आई एस ए का जो मुख्यालय गुरुगांव गुरुग्राम हरियाणा में है और इसकी जो लीडर है उपेंद्र त्रिपाठी है। कौन है? उपेंद्र त्रिपाठी। तो याद रखना, याद रखना आपको यहाँ पर कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष के लिए किसको चु-, चुना गया दो साल के लिए, वो चुना गया है भारत को। और सह अध्यक्ष के लिए किसको चुना गया है? फ्रांस को चुना गया है। तो चलिए नेक्स्ट करंट अफेयर पे चलते हैं। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने राज्य द्वारा संचालित नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी एनटीपीसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक यानी कि एमडी और चेयरमैन के लिए गुरदीप सिंह का जो कार्यालय है वो 31 जुलाई 2025 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। यानी कि एमडी और अध्यक्ष जो एनटीपीसी के रहेंगे कौन रहेंगे? गुरदीप सिंह, जिनका कार्यकाल कितना बढ़ा दिया गया? इकतीस जुलाई 2025 तक बढ़ाने की मंजूरी भी दे दी गई है। तो हाल में जो है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के अध्यक्ष जिनका कार्यकाल जो है 2025 तक बढ़ा दिया गया, कौन है वह? वह है गुरदीप सिंह। कौन है? गुरदीप सिंह। 2016 में पहली बार ये अध्यक्ष और एमडी का कार्यभार मिला था इन्हें। ठीक है, 2016 में इनका एक तरीके से इन पद के लिए, अध्यक्ष पद के लिए चयन किया गया था। एनटीपीसी की जो स्थापना हुई थी 1975 में हुई थी और एनटीपीसी का जो मुख्यालय न्यू दिल्ली भारत में है। तो गुरदीप सिंह का कार्यकाल कितने समय के लिए? 2025 तक बढ़ा दिया गया है। तो अगली करंट अफेयर पे चलते हैं ट्वेल्थ नंबर की। विशाल वी शर्मा को राजदूत के पद के साथ साथ जो है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को के लिए भारत के स्थायी प्रतिनिधित्व मंडल के लिए भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधित्व के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। हाल में जो है यूनेस्को का स्थायी प्रतिनिधित्व किसे चयन किया गया है? तो वो चयन किया गया है विशाल वी शर्मा को, ठीक है। किसको? विशाल वी शर्मा को। वह जावेद अशरफ की जगह लेंगे। किसकी लेंगे? जावेद अशरफ की जगह लेने वाले हैं, ठीक है। विशाल वी शर्मा के शीघ्र ही कार्यभार संभालने की उम्मीद है। तो यूनेस्को का जो मुख्यालय है वो है पेरिस, फ्रांस में, और इसकी जो प्रमुख है वो है आड्री अजोले, और इसकी जो स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को हुई थी। तो दोस्तों याद रखना कि भाई यूनेस्को में जो है स्थायी प्रतिनिधित्व का जो पद मिला वो किसको नियुक्त किया गया? वो नियुक्त किया गया विशाल वी शर्मा को, जो किसकी जगह लेने वाले हैं? जावेद अशरफ की जगह लेने वाले। और ये स्टैटिक्स जी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। आंड्रे अजोली जो है यूनेस्को के प्रमुख है। 16 नवंबर 1945 को जो है इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? यूनेस्को की। और अगली करंट अफेयर पे चलते हैं, और अगली करंट अफेयर हमारी है आपके सामने। ग्रेट ब्रिटेन की डॉक्टर माइकल ईरानी को, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन के डॉक्टर माइकल ईरानी को जो है I W F international weight lifting federation के संविधान के अनुसार I W F के कार्यकारी बोर्ड के बैठक में अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ, यानी कि जिसको हम लोग क्या कहेंगे, इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। तो ये आपको याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अंतरिम अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है माइकल ईरानी, ठीक है। कौन है? माइकल ईरानी है, ठीक है। ये अंतरिम अध्यक्ष हैं इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के लिए। माइकल ईरानी को जो है I W F के अध्यक्ष थॉमस अजान के इस्तीफे के बाद नियुक्त किया गया था। देखिए कौन, किसने दिया था इस पद से इस्तीफा? थॉमस अजान के बाद जो है I W F के अध्यक्ष बने हैं, वो बने हैं माइकल ईरानी। अब इनका जो अनुभव हम लोग देखे हैं तो माइकल ईरानी जो है I W F के चिकित्सा समिति के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य कर चुके हैं, और इनका जो जन्म हुआ था बॉम्बे भारत में हुआ था, ठीक है, मुंबई में। और वह I W F के एंटी डोपिंग आयोग के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं, और उन्नीस सौ बानवे में I W F medical committee के सदस्य भी रह चुके हैं। तो यानी कहीं ना कहीं बहुत अच्छा खासा अनुभव इन्हें वेटलिफ्टिंग के अंदर, और इसी पद में लगातार इसी फेडरेशन में ये अधिकतर काम किया है, तो इन्हें काफ़ी ज़्यादा अनुभव है।
तो बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के मुख्यालय यानी कि वेट लिफ्टिंग का जो मुख्यालय वो है बुडापेस्ट हंगरी में, ठीक है। कहाँ है? बुडापेस्ट हंगरी में है। और जो स्थापना की गई थी भारोत्तोलन महासंघ की वो 1905 में की गई थी। तो दोस्तों आज के लिए इतनी करंट अफेयर है, और यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन क्लिक कर दें, जिससे क्या हो कि आपको रेगुलर वीडियो मिलते रहेंगे। और यदि आप चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक कर रहे हैं तो क्या होगा, हमारा भी थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। यदि आपको किसी प्रकार की क्वेरी क्वेश्चन जो भी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, तो हम आप उसका भी सॉल्यूशन लाएंगे। और अच्छा खासा लाइक वीडियो पे मिलेगा तो हम मंथली करंट अफेयर भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, जो NTPC, Delhi police, others exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए हम मिलते हैं कल। Good bye, take care.